Hello everybody, welcome to my channel again. आज मैं आप सबके साथ काढ़े की रेसिपी शेयर कर रही हूँ क्योंकि कोविड नाइन्टीन इतनी बुरी तरह से फैल रहा है जिससे बचना सभी के लिए संभव नहीं हो पा रहा है। तो अगर आप थोड़ा सा ध्यान देते हैं, अपने इम्यून सिस्टम को बूस्टअप रखते हैं, अपने आप को बिल्कुल हेल्दी रखते हैं, तो आप इस महामारी से बच सकते हैं। इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप अच्छा खाएँ, अच्छे से रहें और हमेशा हेल्दी चीज़ें ही लें। जिसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ होती है अपने डेली रूटीन में आप शामिल करें healthy drink जो है Kadha. तो आइए देखते हैं हम इस काढ़े को कैसे प्रिपेयर करते हैं और इसे फ़ायदे कैसे मिलेंगे हमें। सबसे पहले मैंने इसके लिए लिया है चार ग्लास पानी। आप कोई भी कप या ग्लास से इसका मेज़रमेंट ले सकते हैं। ये बहुत ही ईजी है बनाने में। इसके लिए जो स्पाइसेस मैंने यूज़ किए हैं, जो मसाले मैंने डाले हैं, उसका डिटेल आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं। आइए देखते हैं इसे हम कैसे प्रिपेयर करेंगे। पानी गर्म होते ही हमें इसमें डालना है आठ से दस Tulsi पत्ता। Tulsi पत्ता बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, हमें स्वस्थ रखता है। मैंने यहाँ पे यूज़ किया है थोड़ा सा javitri जो हमारी बॉडी को गर्म रखता है, इम्यून सिस्टम को बढ़ाता है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ चार से पाँच लौंग जो हमारे कोल्ड और कफ को रिलीज़ करता है। अब हम यहाँ पर यूज़ करेंगे एक दो इंच के आसपास का cinnamon जो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, मीठी लकड़ी कहते हैं इसे हम। और मैं एक बड़ा काला इलायची इसमें यूज़ कर रही हूँ। साथ ही मैं यहाँ पे तीन छोटी हरी इलायची भी डाल रही हूँ। अब हम इसमें डालेंगे आठ से दस कुटी हुई kali mirch जो लगभग one by four T S P के आसपास होगा। One by four T S P के आसपास आप उसे कूट करके यूज़ कर लें। मैं इसमें डाल रही हूँ ginger powder, जिसे sonth पाउडर भी कहते हैं। अगर आपके पास की नहीं है तो आप इसके जगह फ्रेश जिंजर का जो क्रश है वो डाल सकते हैं, किसा हुआ। मैं यहाँ पे एंटीबायोटिक haldi यूज़ कर रही हूँ जो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, और pinch of nutmeg powder जिसे jayfal कहते हैं। Jayfal बच्चों के साथ साथ हमारे पेट के लिए भी बहुत अच्छा होता है। और मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ bay leaves के साथ साथ थोड़ा सा jaggery मीठेपन के लिए। अगर आपको गुड़ डालना पसंद नहीं है तो आप उसकी जगह honey यूज़ कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को डालने के बाद हमें इसे मीडियम फ्लेम पर कम से कम पाँच से दस मिनट के लिए बहुत अच्छे से बॉईल करना होगा, ताकि इन सारे मसालों का जो सत्व है वो इस पानी में आ जाए, क्योंकि आपको इसका पानी ही पीना है, इन मसालों को नहीं खाना है। तो आपको इसे बॉईल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप बॉईल नहीं करते हैं तो आपके kadha की रेसिपी का कोई भी बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। ऐसे भी पहले भी कहा जाता था, ये बहुत अच्छा एक ayurvedic drink माना जाता है। हमारे जो बुज़ुर्ग हैं वो भी हमेशा kadha लिया करते थे और हमें भी छोटे से कभी कोल्ड एंड कफ होता था तो मम्मी भी हमें जल्दी से ये kadha बना कर दिया करती थी, जिससे हमें काफ़ी आराम मिलता था। तो वही चीज़ आज हमारे सामने फिर से है फ्रेंड्स। तो कोशिश करें कि अपने डेली रूटीन में आप इन सारी चीज़ों को शामिल करें, healthy drink लें, अच्छे फूड्स लें, सिट्रस वाले सारे फूड्स लें। आप दो टाइम कम से कम काढ़ा लें, लेकिन फ्रेंड्स ध्यान रखें कि जब भी आप काढ़ा पिएँ तो ये खाली पेट आप बिल्कुल ना पिएँ। साथ ही इसके, इसको पीने से पहले या इसको पीने के बाद आप कोई ठंडी चीज़ ना खाएं या बिल्कुल ठंडा ठंडा पानी ना पिएँ, नहीं तो काढ़ा का जो मेन बेनिफिट है वो हमको बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। और फ्रेंड्स आप कोशिश करें कि आपके बच्चे अगर घर पे छोटे हैं, जैसे मेरा बेबी अभी थ्री इयर्स का है, वो बिल्कुल भी काढ़ा नहीं पीता, तो मैं कोशिश करती हूँ कि इसे इस तरह से बनाऊँ कि एटलीस्ट एक चम्मच मैं उसे काढ़ा दे सकूँ। तो दो से तीन चम्मच आप कोशिश करें अपने बच्चों को भी काढ़ा पिलाने की आदत अभी से डालें। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा और हेल्दी होता है हमारे बॉडी के लिए, साथ ही हमारे इम्यून सिस्टम को बहुत ज़्यादा बूस्टअप करता है, जो हमें इस कोविड नाइन्टीन से बहुत हद तक बचा कर रख सकता है। फ्रेंड्स इसके साथ साथ आपको घर पे रहना है, सेफ़ रहना है और अपने फैमिली के साथ इस लॉकडाउन को, इस कोविड के सिचुएशन को एंजॉय भी करना है। तब तक के लिए फ्रेंड्स बाय बाय।